हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है MOLE CONCEPT. जनरली ये टॉपिक बच्चों को काफ़ी डिफिकल्ट लगता है, सो मैंने अपनी इस वीडियो में मैक्सिमम ट्राई की है कि ये टॉपिक को आप इजीली अंडरस्टैंड कर सको। सबसे पहले हम देखते हैं कि मोल टर्म का क्या मीनिंग है। मोल बेटा एक जस्ट एक नंबर होता है। So mole is just a number. To understand this we take an example. Like suppose we have term dozen. जब भी हम डज़न बोलते हैं, डज़न का मतलब क्या होता है? ट्वेल्व। डज़न बोलते ही हमारे माइंड में ट्वेल्व की फिगर आती है। जैसे हम बोलें कि वन डज़न बनाना लेके आने हैं मार्केट से, वन डज़न बनाना लेके आने हैं मार्केट से, इसका मतलब क्या है? कितने बनानाज मिलेंगे हमें? ट्वेल्व बनानाज मिलेंगे। अब हम बोलें कि वन डज़न बॉल्स लेके आनी है, वन डज़न बॉल्स लेके आनी है, तो अगेन वी हैव ट्वेल्व बॉल्स। एक और एग्जाम्पल लो, वन डज़न पेन लेके आने हैं, it means how many pens? Twelve pens. तो जो टर्म डज़न है, डज़न टर्म का मतलब तो सिर्फ ट्वेल्व है। डज़न तो एक नंबर हो गया जिसका मतलब है ट्वेल्व। वो डज़न के साथ आप क्या आगे लगा रहे हो? वन डज़न बॉल्स हैं तो ट्वेल्व बॉल्स हैं, वन डज़न पेन हैं तो ट्वेल्व पेन्स हैं, वन डज़न बनानाज हैं तो ट्वेल्व बनानाज हैं। तो डज़न जो है वो तो जस्ट एक नंबर है, उसका मतलब है कि ट्वेल्व। सिमिलरली एक टर्म और आपने सुनी होगी, दैट इज स्कोर। स्कोर भी एक नंबर होता है, इट रिप्रेजेंट्स ट्वेंटी। सिमिलरली एक और टर्म होती है दैट इज ग्रॉस, ये भी एक नंबर होता है, इट रिप्रेजेंट्स वन फोर्टी फोर। तो ये जैसे ये सारी चीज़ें जस्ट एक नंबर है। One score balls means twenty balls, one score pens means twenty pens, dozen twelve, score twenty, gross one forty four. Similarly जो हमारे पास मोल है that also represents a number. Mole is a number and the number is six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। ये जो नंबर है इट रिप्रेजेंट्स वन मोल। नंबर क्या है? Six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। इस नंबर को हम क्या बोलेंगे? मोल है। मोल मीन्स ये number. And this number is also known as Avogadro's number. ये नंबर का एक और नाम भी है, इस नंबर को और क्या बोला जाता है? Avogadro's number.
अब जैसे डजन के साथ आप आगे क्या लगा रहे हो तो ट्वेल्व वो चीज़ें हैं, स्कोर के साथ आप आगे क्या लगा रहे हो, ट्वेंटी वो चीज़ें हैं। सिमिलरली मोल के साथ आप आगे क्या लगा रहे हो। अब ये देखो, let suppose we have one mole atoms. One mole atoms की बात करें, it means how many atoms. अब हमने मोल बोला है कि six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री है, मोल लिख दिया तो ये लिख दिया। एटम्स, वन मोल एटम्स बोल रहे हैं तो इतने हमारे पास क्या हो गए, एटम्स हो गए। अब हम मान लो लिख दें वन मोल प्रोटॉन्स, तो इतने हमारे पास क्या हो जाएंगे, protons. Six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री प्रोटॉन्स। और हम लिख दें वन मोल इलेक्ट्रॉन्स, तो अगेन इतने ही क्या हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स। तो हर बार नंबर तो सेम ही आ रहा है, क्यों? क्योंकि हम मोल बोल रहे हैं कि वन मोल हमें क्या चीज़ लेनी है जी, वन मोल हमें एटम्स लेने हैं तो इतने एटम्स हैं, वन मोल प्रोटॉन्स लेने हैं तो इतने ही प्रोटॉन्स हैं, वन मोल इलेक्ट्रॉन्स लेने हैं तो इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो इतनी चीज़ हमें समझ में आ गई कि मोल का मतलब क्या है। मोल जस्ट एक नंबर है, वो क्या नंबर है, जैसे हमने स्टार्टिंग में बोला था mole is just a number. Number क्या है, six point zero two two into ten की power twenty three. This is also known as Avogadro's number. इसका और क्या नाम है, it is also known as Avogadro's number and it is represented by N A. कैसे इसको और रिप्रेजेंट किया जाता है, capital N subscript A. Mole और एवोगैड्रोज नंबर six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। वन मोल आप क्या ले रहे हो आगे उस चीज़ पे डिपेंड करेगा ना। जो पूरा MOLE CONCEPT है वो थ्री नोट्स में जो है कंप्लीट हो जाता है। Note one, two and three, three notes हम पढ़ेंगे, उसी से जो सारे फॉर्मूलाज होते हैं, जैसे नाइन्थ क्लास में आपको मोल्स का एक फॉर्मूला लिखवाया जाता है, नंबर ऑफ मोल्स का given mass by molecular mass, ये सारे फॉर्मूलाज भी उन तीनों नोट्स से आ सकते हैं। तो दो मेथड होते हैं MOLE CONCEPT के, आइदर विद यूनिटरी मेथड और विद फॉर्मूलाज। सो दोनों आपको इस वीडियो में क्लियर मिलेंगे, जो आपको इजी लगेगा आप फर्दर उसे चूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली वो तीनों जो नोट्स होंगे उन्हीं से सारे फॉर्मूलाज ड्राइव होते हैं। सो अब तक हमने ये सीखा है कि मोल क्या होता है, एवोगैड्रो नंबर क्या है, उसे कैसे रिप्रेजेंट करना है, और मोल नंबर क्या है six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। वन मोल क्या चीज़ ले रहे हो वो चीज़ आगे वो चीज़ बन जाएगी कि उतने एटम्स हैं, उतने प्रोटॉन्स हैं, उतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, उतने न्यूट्रॉन्स हैं, उतने मॉलिक्यूल्स हैं। सो वो तीनों नोट्स के हम नोट वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले So I will write note 1. Total 3 notes होंगे, तीनों नोट्स में पूरा MOLE CONCEPT आ जाएगा with question practice and with formulas. So note 1 says gram atomic mass, which is also known as GAM, gram atomic mass of any element, gram atomic mass of any element will contain same number of atoms and that number is equal to 6.022 into 10 की power 23. Let's see, note 1 क्या बोलता है? ग्राम एटॉमिक मास, जिसको शॉर्ट में GAM बोलेंगे, gram atomic mass of any element will contain same number of atoms and that number is equal to 6.022 into 10 की पावर 23. अब इसको ब्रीफ में हम कैसे लिखेंगे और इस जो नोट का है वो मीनिंग क्या है, लेट्स सी। नोट हमें क्या बोलता है कि कोई भी एलिमेंट ले लो आप, लेट अस सपोज हम कार्बन ले लेते हैं। मान लो ये कार्बन का एक पीस हमने ले लिया और एक पीस हमने ले लिया मान लो सोडियम का। ये सोडियम का पीस है और ये कार्बन का पीस है। तो ये दोनों एलिमेंट्स हैं, हमें पता है। तो नोट 1 में हम एलिमेंट के साथ डील करेंगे, पहली बात है एटम्स के साथ डील करेंगे, एलिमेंट्स के साथ डील करेंगे। नोट 1 क्या बोलता है? Gram atomic mass of any element. कोई हमने एलिमेंट मान लो एक कार्बन ले लिया, एक सोडियम ले लिया, मान लो हम कार्बन का पीस ले रहे हैं। अब कार्बन का पीस कितने मास का ले रहे हो वो भी तो देखना है। अब कार्बन का gram atomic mass we know it's 12 gram and sodium का ग्राम एटॉमिक मास होता है 23 ग्राम। नोट 1 हमें ये सिखाता है कि कोई भी एलिमेंट ले लो, कोई भी एलिमेंट ले लो पीरियोडिक टेबल में से आप कोई एलिमेंट उठा लो, बट वो एलिमेंट बाय मास लेना कितना है, जितना उस पर्टिकुलर एलिमेंट का खुद का ग्राम एटॉमिक मास है। जैसे कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास कितना है, 12 ग्राम है, तो कार्बन का जो हमने पीस लिया है वो 12 ग्राम का लिया है, और सोडियम का जो हमने पीस लिया है तो 23 ग्राम का लिया है। कोई भी एलिमेंट ले रहे हो बट उसका हमने कितना मास लेना है उस एलिमेंट का, जितना उस पर्टिकुलर एलिमेंट का अपना ग्राम एटॉमिक मास है, उतना हमने वो एलिमेंट ले लिया। नाउ डाल्टन थियरी से हमें पता है कि every matter is made up of small particles which are known as atoms. अब देखो, इमेजिन करो जो कार्बन का आपने ये पीस लिया है, इसमें यहाँ पे बहुत सारे क्या हैं, एटम्स हैं। किसके एटम्स हैं? कार्बन के एटम्स हैं। अब सोडियम का आपने जो पीस लिया है, इसमें बहुत सारे क्या हैं, एटम्स हैं। किसके एटम्स हैं? सोडियम के एटम्स हैं। अब नेक्स्ट माइंड में क्वेश्चन आता है कि कितने एटम्स हैं, कार्बन के पीस में कितने एटम्स हैं, नेचुरली किसके? कार्बन के। सोडियम के पीस में कितने एटम्स हैं, नेचुरली किसके? सोडियम के। तो ये पाया जाता है कि कोई भी एलिमेंट ले लो आप पीरियोडिक टेबल का, if you are taking its gram atomic mass, then उनमें कितने एटम्स पाए जाते हैं, that is equal to Avogadro's number, mole जिसे हमने बोला है, मतलब कितने, six point zero two two into ten की power twenty three. It means twelve gram carbon का जो आपने पीस लिया है ये, इसमें कितने एटम्स पाए जाएंगे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स। नेचुरली वो एटम्स किसके होंगे, कार्बन के होंगे। बट अब आपको देखो थोड़ा आइडिया लगने लग गया, आपके पास एक चीज़ आ गई जिससे आप ये बता सकते हो कि इतने मास में इतने एटम्स हैं। तो it develops a relationship between mass and number of atoms कि ट्वेल्व ग्राम का पीस पड़ा है आपके पास कार्बन का, तो उसमें हमेशा और हमेशा इतने ही एटम्स पाए जाएंगे। सोडियम का ट्वेंटी थ्री ग्राम का पीस पड़ा है तो it will always contain six point zero two two into ten की power twenty three atoms of sodium. तो जर्नलाइज चीज़ क्या हुई कि if we take any element but gram atomic mass of that element, by mass हमने वो एलिमेंट कितना लेना है जितना उसका पर्टिकुलर एलिमेंट का ग्राम एटॉमिक मास है, तो उसमें हम बता सकते हैं कि उसमें इतने एटम्स होंगे। कितने एटम्स होंगे? एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स। ये बात हमेशा याद रखनी है, इसी से सारे क्वेश्चंस सॉल्व हो जाते हैं MOLE CONCEPT के। इसको शॉर्ट में कैसे लिख सकते हैं हम, देखो ब्रीफ करके मैं नोट वन को लिखूं तो कैसे लिख सकते हैं। हमने ये देखा है कि ग्राम एटॉमिक मास, पूरा नहीं लिख रही मैं, gram atomic mass of any element, gram atomic mass of any element में कितने एटम्स होंगे। ये तो देखो मास है, ग्राम एटॉमिक मास है, ये मास है, उसमें कितने एटम्स होंगे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स। तो gram atomic mass of any element will always have Avogadro number of atoms. Clear है ये चीज, एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स, ये नीचे लिख लेते हैं।
नाउ हमें पता है कि इस नंबर को हम वन मोल भी बोलते हैं, एवोगैड्रो नंबर तो बोलते ही हैं, इसको वन मोल भी बोलते हैं। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, one mole atoms. Gram atomic mass में हमें कोई पूछे कि ट्वेल्व ग्राम कार्बन है, दोबारा से माइंड में लेके आओ, ट्वेल्व ग्राम कार्बन का आपके पास एक पीस पड़ा है तो उसमें कितने एटम्स होंगे, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स। ये देखो it's a very very big number, क्योंकि एटम जो है that is very very small. अब ये एक डॉट भी लगाते हैं तो इसमें मिलियंस ऑफ एटम है, तो आपके पास तो ट्वेल्व ग्राम का अच्छा खासा पीस है कार्बन का, तो नेचुरली उसमें बहुत सारे एटम्स होंगे जो कि इतने हैं। सोडियम का ट्वेंटी थ्री में भी इतने ही होंगे, क्योंकि ट्वेंटी थ्री ग्राम सोडियम का एटॉमिक मास है। मैग्नीशियम ले लो, मैग्नीशियम का एटॉमिक मास कितना होता है, मैग्नीशियम का होता है ट्वेंटी फोर ग्राम। तो ट्वेंटी फोर ग्राम आप मैग्नीशियम का पीस लोगे तो उसमें भी आपको इतने ही एटम्स मिलेंगे, बट किसके, मैग्नीशियम के। अब कैल्शियम का होता है gram atomic mass forty gram, calcium का कितना होता है forty gram. It means calcium के फोर्टी ग्राम में इतने एटम्स होंगे, कितने, six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स। एंड उसी को हम वन मोल भी बोलते हैं, तो it means I can also write one mole atoms, तो उसको फिर वन मोल। तो पता चल जाता है कि हम एटॉमिक चीज़ के साथ डील कर रहे हैं, तो फिर हर बार हमें एटम्स लिखने की ज़रूरत नहीं है, इट्स अंडरस्टूड कि वो चीज़ वन मोल है। अब ये देखो, ये जो हमने नोट लिखा है, जो मैंने आपको ये नोट वन पूरा लिखवाया था, उसको मैंने शॉर्ट में कर दिया। क्या बोलते हैं नो, नोट वन शॉर्ट में, ग्राम एटॉमिक मास, इसको ऐसे लिख सकते हैं नोट वन। इसी से सारे जो हैं आपके फॉर्मूलाज भी बन जाएंगे। Gram atomic mass will have this much atoms, one mole atoms, that's also called one mole. अब इससे देखो ये भी पता चलता है कि वन मोल किसी भी चीज़ का उसके ग्राम एटॉमिक मास के ही इक्वल है। जैसे कार्बन की बात करें हम, कार्बन का ग्राम एटॉमिक, कार्बन के लिए ये हम नोट लगाते हैं, twelve gram carbon will have six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री एटम्स, और we can also say one gram, sorry twelve gram carbon has one mole atoms of carbon naturally, or we can also say that twelve gram carbon is one mole. One mole mass के साथ मोल को लिंक करना है तो किसी भी एलिमेंट का वन मोल उसके ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल होगा। अब मोल नंबर की टर्म में six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री बोला जाएगा एटम्स की बात कर रहे हैं तो उतने एटम्स, मास की टर्म में 1 mole is equal to gram atomic mass. जैसे कोई बोले 1 मोल कार्बन है तो हमें ये तो पता ही है कि 1 मोल कार्बन मीन 6.022 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स हैं, एटम्स की बात कर रहा है, बट वो कितने कार्बन में होते हैं, ग्राम एटॉमिक मास मतलब 12 ग्राम कार्बन में। तो सीधा हम ये भी बोल सकते हैं कि 1 mole carbon means 12 gram carbon. So इतनी सी ही बात है, ये नोट फर्स्ट से ही बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अब इसको हम अप्लाई करना स्टार्ट करेंगे, फॉर्मूलाज बनाते हैं और कैसे इसकी हेल्प से क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं। So let's start from basic questions, वो धीरे धीरे करके लेवल आगे हाई होता जाएगा। So let's practice some numericals. So here is the first question. So statement क्या है क्वेश्चन की? फर्स्ट क्वेश्चन हमें बोलता है, this is question 1, what is mass of one atom of carbon. Question हम पहले लिख लेंगे, what is the mass of one atom. एक एटम का मास हमें बताना है, किसका? कार्बन का। What is the mass of one atom of carbon. अब ऐसे क्वेश्चंस कैसे करने हैं? अब जब वो मास की बात कर रहा है तो एक्चुअल मास मतलब ग्राम्स वाले मास की बात कर रहा है। तो अब नोट 1 लगाओ, कैसे पता चल रहा है कि नोट 1 लगेगा? क्योंकि इसने कार्बन की बात की है and carbon is an element, atom का मास पूछ रहा है, तो इससे आइडिया लग जाता है कि कौन सा नोट लगेगा। अभी हमने नोट 1 ही पढ़ा है, तो लेट्स सी। हमें पता है कि ग्राम एटॉमिक मास में कितने एटम्स होते हैं, 6.022 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स होते हैं। किसमें? ग्राम एटॉमिक मास में। अब कार्बन है, एक्चुअली हमेशा जो MOLE CONCEPT के क्वेश्चन होते हैं उसमें दो चीज़ों में रिलेशंस पूछते हैं। जैसे इस केस में what is mass of one atom, mass पूछा है वन एटम का। अब आप खुद सोचो एक एटम है, उसका मास बहुत ज़्यादा होगा, बहुत कम, बहुत बहुत कम, एक डॉट लगा दी उसमें मिलियंस एटम्स हैं। तो ये जो आपके पास रिलेशनशिप है, ये रिलेशनशिप देखो number of atoms and mass का ही है। कार्बन की एग्जांपल पढ़ी थी, उसे दिमाग में लेके आते हैं। कार्बन का ग्राम एटॉमिक मास कितना है? 12 ग्राम। हमें ये पता है कि if we take 12 gram piece of carbon जैसे ये पड़ा ट्वेल्व ग्राम कार्बन का पीस, अब इसमें कितने, हाउ मैनी, इसमें कितने एटम्स होंगे, इतने एटम्स होंगे। तो यही बोल सकते हैं कि इतने एटम्स मिल के वन टू थ्री ऐसे इतने सारे एटम्स को मिला दें, कितने सारे एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स को मिला दें, कर करके एक एक करके इकट्ठा कर दें, तो उनका मास कितना होगा टोटल ट्वेल्व ग्राम। हम बोल रहे हैं ट्वेल्व ग्राम में इतने एटम्स, या ये भी बोल सकते हैं इतने एटम्स मिला के ट्वेल्व ग्राम वे कर रहे हैं, एक ही बात हुई। तो इसको ऐसे लिख लिया जाए कि इतने एटम्स, कितने एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स मिला के या एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का जो मास है that is twelve gram for carbon. It will depend on the element, कौन से एलिमेंट ले रहे हो, और हर एक एलिमेंट का अपना ग्राम एटॉमिक मास होता है, वो आपको गिवन होता है, बाकी प्रैक्टिस से याद भी होने लग जाती हैं चीज़ें। सो कार्बन का उसने बोला था आपको one atom of carbon, so carbon का ग्राम एटॉमिक मास कितना है ट्वेल्व, सो इतने एटम्स का मास कितना है ट्वेल्व ग्राम। तो आप ये लिख सकते हो चाहे इतने atoms of carbon. So one atom of carbon का मास कितना होगा ट्वेल्व अपॉन एवोगैड्रो नंबर ग्राम में। इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो बच्चे जल्दी में इसमें कॉमन मिस्टेक क्या करके आ जाते हैं कि वन एटम का मास ट्वेल्व ग्राम लिख के आ जाते हैं, which is absolutely wrong. Twelve, आप खुद सोचो एटम बहुत बहुत टाइनी पार्टिकल है, तो ट्वेल्व ग्राम तो उसका हो ही नहीं सकता, ये भी लॉजिक लगता है। तो हमें वैसे भी पता है कि इतने एटम्स का मास, वन मोल एटम्स का मास ट्वेल्व ग्राम के इक्वल है इन केस ऑफ कार्बन। तो वन एटम का मास हुआ ट्वेल्व अपॉन दिस। अब इसे देखो, ये तो टू पे जाएगा, थोड़ा सा बड़ा तो वन पॉइंट नाइन नाइन और पावर ऊपर जाके माइनस में हो जाएगी, ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब देखो वन एटम का मास कितना कितना कम आ रहा है, टेन की power minus twenty three. This is your correct answer. So ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। नोट वन लगाया है, उसी से ये आपका यूनिटरी मेथड से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है, छोटा सा कंसेप्ट है, ध्यान में रखना है। कंसेप्ट क्या है कि कोई भी एलिमेंट, पीरियोडिक टेबल का कोई एलिमेंट आप उठा लो, बट वो एलिमेंट कितना लेते हो, जितना उस एलिमेंट का ग्राम एटॉमिक मास है, तो उसमें एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स उसी एलिमेंट के पाए जाएंगे। तो उससे आप नंबर ऑफ एटम्स और मास में रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है, जिसकी हेल्प से we can solve the numericals. अब इसी से आगे फॉर्मूलाज भी बनते हैं, वो मैं आपको एंड में फॉर्मूला लिखाऊंगी। तो अभी एक क्वेश्चन और प्रैक्टिस करते हैं। देखो इसी से मिलता जुलता एक और क्वेश्चन भी है। सेकंड न्यूमेरिकल क्या है, what is the mass of one atom of sodium. अब इसे खुद ट्राई करो जरा, what is the mass of one atom of sodium, अपने आप ट्राई करो, वीडियो पॉज करके फिर इसका सॉल्यूशन देखना। एग्जैक्टली सेम लाइंस पे ही हो जाएगा, वन एटम का ही पूछे। सो अब सोडियम है, कंसेप्ट वही लग रहा है, कोई भी एलिमेंट का ग्राम एटॉमिक मास में कितने एटम्स, इतने atoms, Avogadro number of atoms. तो सोडियम है तो सोडियम का ग्राम एटॉमिक मास होता है 23 ग्राम। मतलब क्या है कि मान लो ये सोडियम का पीस आपके पास पड़ा है, बट कितना पीस है, कोई तो उसका वेट फिक्स करोगे ना, कितना लेना है हमने, 23 ग्राम का पीस लेते हैं हम, तो उसमें इतने एटम्स पाए जाएंगे। या इसको और कैसे समझ सकते हैं, 1 2 3 ऐसे कर करके हमने कितने एटम्स इकट्ठे कंबाइन कर दिए, 6.022 इंटू टेन की power 23 atoms, if we combine they will weigh together 23 grams. तो इसको दूसरी लैंग्वेज में कैसे लिख सकते हैं कि Avogadro number of atoms of sodium has mass how much, 23 gram. इतने एटम्स का मास 23 ग्राम है, तो वन एटम का मास हमें पूछा है तो वन एटम का मास कितना होगा, 23 ग्राम अपॉन एवोगैड्रो नंबर। इसे आप सॉल्व कर सकते हो, अगेन ऊपर जाके पावर माइनस में आ जाएगी और इसे सॉल्व कर लो, देखो कितना आएगा, ये 4 से कम आएगा, इसको एग्जैक्टली सॉल्व कर लेना, इतने ग्राम आपका आंसर हो जाएगा। अब फॉर्मूला डेवलप कर सकते हो आप, दो क्वेश्चंस हमने किए हैं उससे हमारा फॉर्मूला भी बन सकता है, किसका, मास ऑफ वन एटम का एक जनरल फॉर्मूला। क्या बनता है मास ऑफ वन एटम का एक जनरल फॉर्मूला, देखो इन्हीं की हेल्प से बना सकते हो आप। दोनों केस में आपका ये बना था। अब मैं यहाँ पे जनरल फॉर्मूला एक लिख रही हूँ, मास ऑफ वन एटम। हमें पता है कि एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास हर केस में, जैसे दो न्यूमेरिकल्स किए हैं, एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास कार्बन का 12 ग्राम था। अब वो यही चीज़ हमने सोडियम के लिए अप्लाई की, एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास 23 ग्राम था। तो जनरल हम क्या बोल सकते हैं कि यहीं से देखो फॉर्मूला बनेगा, कोई भी एलिमेंट के एवोगैड्रो नंबर ऑफ एटम्स का मास उसके ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल होता है। या इसको ऐसे लिख सकते हैं, एन ए एटम्स का मास, इसको नंबर को एन ए भी बोलते हैं, एन ए एटम्स का मास ग्राम एटॉमिक मास के इक्वल है, वन एटम का mass gram atomic mass upon N A. So this is our formula. Formula is mass of one atom of any element is equal to gram atomic mass upon Na.
सो जो आपको इजी लगे, चाहे यूनिटरी मेथड चाहे फॉर्मूला, बट फॉर्मूला अंडरस्टैंडिंग के साथ करेंगे तो it will be better. One atom का मास किसी भी एलिमेंट का उसके gram atomic mass upon Avogadro number. अब मान लो उसने टेन एटम्स का मास पूछा होता, वन एटम का मास इतना है तो टेन एटम्स का कोई भी एलिमेंट है, मान लो उसने टेन एटम्स का मास पूछा है तो इसी फॉर्मूला से एक एटम का मास इतना है, टेन एटम्स का मास इंटू टेन, हंड्रेड एटम्स का पूछा है इंटू हंड्रेड, उसी तरीके से आप चीज़ अप्लाई कर सकते हो। सो ये नोट वन का एक फॉर्मूला बना है। सो नेक्स्ट वीडियो में हम इसे और आगे लेके जाएंगे और क्वेश्चंस और फॉर्मूलाज कराएंगे। So thanks for watching. If you have any doubts you can mail me, Gmail दे रखा है, और आप कमेंट सेक्शन में भी डाउट्स पूछ सकते हैं। Thank you so much.